स्वर कोकिला bharat ratna lata mangeshkar का रविवार 6 फरवरी 2022 को बानवे साल की उम्र में निधन हो गया। लता कोविड 19 से संक्रमित हुई थी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। लगभग एक महीने भर्ती रहने के बाद मल्टी ऑर्गन फेल्योर के कारण लता का निधन हो गया था। अंतिम संस्कार से पहले लता का पार्थिव शरीर शिवाजी पार्क में अंतिम दर्शन के लिए रखा गया था। यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित बॉलीवुड के कई बड़े कलाकारों ने लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि दी। यहाँ पर बॉलीवुड सुपरस्टार Shah Rukh Khan ने भी लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि दी, जिस पर सोशल मीडिया पर काफी बवाल हो गया। दरअसल Shah Rukh Khan की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें वह अपनी मैनेजर पूजा ददलानी के साथ लता मंगेशकर के पार्थिव शरीर के सामने दुआ पढ़ रहे हैं। इसका एक वीडियो भी सामने आया है, जिसमें Shah Rukh Khan दुआ पढ़ने के बाद अपना मास्क उतारते हैं। इस वीडियो को देखकर सोशल मीडिया पर बहुत से लोग भड़क गए हैं और कुछ यूजर्स का कहना है कि Shah Rukh Khan ने मास्क उतारकर लता मंगेशकर के पार्थिव शरीर पर थूका था। Shah Rukh Khan के इस वीडियो पर सोशल मीडिया पर बवाल मच गया है। बहुत से लोग Shah Rukh Khan की जमकर आलोचना कर रहे हैं। हालांकि बहुत से यूजर्स ने इसे गलत बताया है। शाहरुख ने पार्थिव शरीर पर थूका था। दरअसल शाहरुख ने दुआ पढ़ने के बाद फूंक मारी थी। इस्लाम में ऐसा बुरी शक्तियों को दूर करने के लिए दुआ पढ़ने के बाद किया जाता है। Shah Rukh Khan के कई फैंस ने उनका सोशल मीडिया पर बचाव किया है। एक Twitter यूजर ने लिखा, शाहरुख ने थूका नहीं था, बल्कि उन्होंने इस्लाम के मुताबिक लता जी से बुरी शक्तियों को दूर रखने के लिए फूंक मारी थी और अगर लोग इस बारे में पढ़े तो सच्चाई जान जाएंगे। बता दें, रविवार शाम मुंबई के शिवाजी पार्क में पूरे राजकीय सम्मान के साथ लता मंगेशकर का अंतिम संस्कार किया गया। भारत सरकार ने लता के निधन पर दो दिन के राजकीय शोक की घोषणा की है।